बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, इशरत किचन में आपका बहुत ही प्यारे साथ वेलकम है। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। आपने रमज़ान स्पेशल रेसिपी तो बहुत सारी देख ली होंगी। आज मैं आपके लिए सहरी स्पेशल कुछ लेकर आई हूँ। आज मैं बना रही हूँ सोया कीमा मटर। ये भुना भुना मैं बनाऊँगी, खूब टेस्टी सा मज़ेदार, ताकि आप सहरी में खाएँ और सारा दिन याद करें कि माशाअल्लाह सहरी हमने कितनी अच्छी की थी। तो बस मैंने अपना कीमा बनाने के लिए ले लिया है कढ़ाई में सौ ग्राम तेल। अब हम अपने तेल को गर्म होने देंगे। देखिए हमारा तेल गर्म हो चुका है। मैं इसमें ऐड करूँगी दो तेज़ पत्ते। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ी इलायची, एक चक्र फूल। इसी के साथ साथ हम इसमें ऐड कर देंगे अपनी प्याज। ये मेरी एक मीडियम साइज़ की प्याज है, जिसको मैंने बारीक कट कर लिया है। अब हम अपनी प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी प्याज ब्राउन हो चुकी है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी कीमा। ये मेरा कीमा 300 ग्राम है। मैंने इसको अच्छे से धो के रख लिया था, इसका पानी स्ट्रेन कर दिया था। बस इसको हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको खूब अच्छे से भून लेंगे इसी तेल में। फ्रेंड्स, हम इसको कलर चेंज होने तक इसी तेल में अच्छे से भून लेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आप इसको बना के रख लें और सुबह सहरी में ये खाएं तो सारा दिन आपको हेल्दी हेल्दी फील होगा, ज़्यादा भूख नहीं महसूस होगी, क्योंकि अगर हम सहरी हेल्दी करेंगे तो सारा दिन के लिए हमको एनर्जी मिल जाती है। ये देखिए हमारा कीमा खूब अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट टू टेबल स्पून। इसको हम अच्छे से भून लेंगे। फ्रेंड देखिए हमारा अदरक लहसुन भून चुका है अच्छे से। अब मैं इसमें ऐड करेंगे अपने powders. One tablespoon red chilli powder, half tablespoon Kashmiri लाल मिर्च, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून जीरा पाउडर, हाफ टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर, हाफ टेबल स्पून नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा, और हाफ टेबल स्पून काली मिर्च का पाउडर। बस अब ये सब भी इसमें ऐड कर देंगे। चलिए इनको भी हम खूब अच्छे से भून लेंगे इसके साथ। और अब ये मसाले तो सूखे मसाले थे, जल्दी से भुन जाएंगे, टाइम नहीं लगेगा इनको भुनने में। ये देखिए हमारे मसाले खूब अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे अपने टमाटर। ये मेरे दो बड़े साइज़ के टमाटर हैं जिनको मैंने रफली चॉप कर लिया है। बस हम ये इसमें ऐड कर देंगे। इनको चलाकर हम इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे कीमे में टमाटर डालती माशाल्लाह कितनी अच्छी रौनक आ गई, कितना अच्छा लगने लगा ये। अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप पानी।
अब हम अपने गैस की फ्लेम लो कर देंगे। बिस्मिल्लाह। और बस इसको ढककर दस मिनट पका लेंगे। तो चलिए हमारे दस मिनट हो चुके हैं, अब हम इसको चेक करते हैं। बिस्मिल्लाह। ये देखिए फ्रेंड्स, अभी तो इसमें पानी है हमारे कीमे में। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपने थोड़े से मटर। फ्रेंड्स, मटर की कोई क्वांटिटी नहीं है, आप चाहें तो इससे कम भी ऐड कर सकते हैं या ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। मैंने तो दो मुट्ठे करीब लिए हैं, क्योंकि मैं एकदम ज़्यादा नहीं बना रही हूँ। और अगर चाहे आपको मटर ज़्यादा पसंद तो आप ज़्यादा ज़्यादा ऐड करिए। ये देखिए, अभी तो इसमें पानी है, अब मैं इसको और पानी नहीं लगाऊँगी इसमें, और इसको ढक कर दस मिनट के लिए हम पका लेंगे और। तो चलिए, हमारे दस मिनट हो चुके हैं, हम इसको चेक करेंगे। बस। फ्रेंड्स, मैंने इसको बीच बीच में भी एक आध बार चला लिया था। चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसमें ऐड करेंगे अपना सोया, जो कि मैंने धो के काट के रख लिया था। ये मेरा सोया एक बंच है। और फ्रेंड्स, माशाल्लाह इसकी खुशबू इतनी अच्छी आती है कीमे की, ये सोया डल जाता है इसमें, इतना टेस्टी लगता है, बहुत मज़ा आता है ये खाने में। चलिए हम अपना सोया कीमा सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस हमारा सोया पानी छोड़ेगा और हम इसको खूब अच्छे से भून लेंगे, क्योंकि सोया गलने में तो ज़्यादा टाइम लगता नहीं है, बस एक भाप में गल जाता है सोया तो। और फ्रेंड्स, ये सोया अभी आपको इतना सारा दिख रहा है, पर अभी ये जब पानी छोड़ेगा तो ये कम हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, माशाल्लाह से हमारा कीमा कितना अच्छा लग रहा है देखने में। मैंने इसमें सोया को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब मैं इसको ढककर पाँच मिनट के लिए छोड़ दूँगी। चलिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो चुके हैं, हम इसको चेक करते हैं। तो चलिए देखिए, पक चुका है हमारा सोया मटर कीमा। अब हमने गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको दो मिनट ढक के छोड़ देंगे ताकि ये थोड़ा सेट हो जाए, इसका तीरा वीरा ऊपर आ जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, रेडी है हमारा टेस्टी सा मज़ेदार मटर कीमा सोया। आप भी इसे ज़रूर बनाइए, ट्राई करिए, अपनी प्यारी फैमिली को खिलाइए, मुझे प्यारे प्यारे कमेंट्स करिए। अल्लाह आप सबको खुश रखे, अच्छी सेहत दे। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching. Like, share, subscribe and comment.